Yes, a very very good evening everyone. क्या हाल चाल? A very very good evening, a very very good evening. कैसे हो सभी लोग? क्या हम लाइव आ चुके हैं?
Yes, a very very good evening everyone. क्या हाल चाल?
अरे क्या बात, क्या बात, क्या बात, बिल्कुल है ना। हाँ लाइव आ चुके हैं ना। यस यस यस, सुन ली सुन ली सुन ली, ठीक है, अपनी आवाज़ खुद की सुन ली है। कैसे हो यार सभी लोग? कैसे हो सभी लोग? कैसे हो सभी लोग? कैसे हो सभी लोग? बढ़िया। तैयारी कैसी चल रही है? पढ़ाई कैसी चल रही है? <clears throat> ठीक है, आ जाओ आ जाओ सभी लोग आ जाओ यार। चलिए सभी का स्वागत है यार, सभी का स्वागत है मास्टर Organic Chemistry की सीरीज में। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग पूरी Organic Chemistry को बहुत डिटेल में बहुत शानदार तरीके से कवर कर रहे हैं। ऑलरेडी हमारे चार लेक्चर हो चुके हैं and this is lecture five. ठीक है, अगर आप लोगों ने प्रीवियस चार लेक्चर नहीं देखे हैं तो भी यार कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। इस लेक्चर में हम लोग एक नई शुरुआत करने वाले हैं। ठीक है, बहुत ही फंडामेंटल लेक्चर होगा यार ये, जो ये लेक्चर रहेगा बहुत ही फंडामेंटल रहेगा, है ना। आप लोगों को मजा आएगा इसमें, बहुत ही बहुत ही फंडामेंटल लेक्चर है। और एक प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग के लिए कि हम यार आगे के तीन चार लेक्चर्स में करने क्या वाले हैं, उसकी आज हम बात करने वाले हैं। एक बहुत ही शानदार बेस आज हम डेवलप करने वाले हैं। This is a very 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 important lecture. ठीक है, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर होएगा, आप जरूर देखिएगा इसे, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं यार हम लोग। आप लोगों को पता है यार हमारा बैच चल रहा है, कंप्लीट बायोलॉजी पढ़ाई जा रही है Vipin Sir द्वारा, कंप्लीट फिजिक्स पढ़ाई जा रही है Lav Sir द्वारा, कंप्लीट केमिस्ट्री पढ़ाई जा रही है मेरे द्वारा। आप ऐप और वेबसाइट पर जाकर इसे चेक कर सकते हैं। अगर आपको इंडिविजुअली केमिस्ट्री पढ़नी है तो यार इंडिविजुअल केमिस्ट्री के भी कोर्स चल रहे हैं, अगेन ऐप और वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हो। और आप इंडिविजुअल कोर्स में एनरोल्ड करो या फुल लेंथ कोर्स में एनरोल्ड करो, आ, सारे सब्जेक्ट के आपको test rupee sorry test series worth rupees triple nine आपको उसके साथ मिलेगी। तो एक बार बैचेस आप जरूर देख लीजिएगा, वो बेटर ऑप्शन रहेगा आपके लिए। ठीक है, चलिए इसी, इसी चैनल पर यार मैंने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री ऑलरेडी कवर कर चुका हूं। पूरी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री आप लोगों को इस चैनल पे मिल जाएगी। मास्टर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के नाम से प्लेलिस्ट है, आप चाहें तो यार इसे फॉलो कर लीजिए फॉर कंप्लीट इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। बिंदास फॉलो करो, कोई टेंशन की बात नहीं है। Organic Chemistry की भी यार मैंने प्लेलिस्ट बना दी है with the same name, master organic chemistry के नाम से मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। जो जो हम अभी लेक्चर्स पढ़ते जा रहे हैं वो सारे लेक्चर्स मैं इस प्लेलिस्ट में डालता जाऊंगा, तो आप ये प्लेलिस्ट देखते जाइए सीक्वेंशियली। ठीक है, ये प्लेलिस्ट मैंने, अ, Organic Chemistry की भी बना दी है। ठीक है, Organic Chemistry की भी बना दी है। ऑलराइट, चलिए most fundamental class of organic chemistry. आज यार जो क्लास है वो बहुत शानदार है।
आगे के तीन चार पांच लेक्चर्स हम क्यों पढ़ने वाले हैं, उसका रीजन क्या है, सारी चीजें आप लोगों को आज पता चलेंगी। तो यार आज का लेक्चर बिल्कुल भी स्किप नहीं होना चाहिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। किसने यार पहले के आपके तीन चार लेक्चर आपने पहले वाले नहीं देखे हैं, कोई लोड नहीं है, है ना। आज का लेक्चर फ्रेश रहेगा, उसको आपको सारी चीज समझ में आ जाएगी, ठीक है। मार्क्सअप लर्निंग ऐप का हमारा Telegram Channel है यार, इसको फॉलो कर लो, सारी की सारी जो क्लास की अपडेट्स हैं वो यहाँ पे मिल जाएंगी। एज वेल एज मैंने दो अभी तक मैंने डीपीपी भी प्रोवाइड करा दी है यहाँ पे, है ना। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे डीपीपी प्रोवाइड करा दी है, दो डीपीपी गई है अब तक ऑर्गेनिक की, और उसके दोनों के सोल्यूशन भी मैंने दे दिए हैं। डीपीपी चेक कर ली थी, एक बार थम्स अप दो मेरे को चैट सेक्शन में, एक बार थम्स अप दो चैट सेक्शन में, एक बार थम्स अप दीजिए चैट सेक्शन में। डीपीपी आप लोगों ने देख ली, डीपीपी आप लोगों ने देख ली होगी यार, है ना। मैंने Telegram Channel पर पोस्ट कर दी थी, उसका सॉल्यूशन भी पोस्ट कर दिया है, ठीक है। और जो लेक्चर फोर था उसमें हमारी स्ट्रीम में दिक्कत आई थी थोड़ी, है ना। लेक्चर फोर में स्ट्रीम में दिक्कत आएगी, लेक्चर फोर मैंने री अपलोड कर दिया है पूरा, लेक्चर फोर मैंने री अपलोड कर दिया है पूरा, उसमें आप नॉमेनक्लेचर जाके कंप्लीट कर सकते हैं। लेक्चर फोर ऑलरेडी री अपलोड हो चुका है, ठीक है, ऑलरेडी री अपलोड हो चुका है, ठीक है। हाँ, दो दो अभी अभी आप अगर आप देखोगे ना तो दो दो लेक्चर फोर है, एक को मैं प्राइवेट कर दूंगा और जो फाइनल वाला जो मैंने आज अपलोड करा है वही है आपका फाइनल, ठीक है। इसको आप लेक्चर फोर जो री अपलोड करा है यही आपका फाइनल है, इसको फॉलो कर लीजिए आप लोग, ठीक है, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, हाइब्रिडाइजेशन किसी को समझ में नहीं आया तो लास्ट में आप लोग मेरे से डाउट पूछ लीजिएगा। मैं आज रुकने वाला हूं पांच दस मिनट और आप लोगों से फीडबैक भी लेने वाला हूं, है ना। एक आप लोगों से फीडबैक भी लूंगा एंड में, जो जो लाइव रहेगा उससे फीडबैक भी जरूर लिया जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें, स्टार्ट करें। चलो जोश है, हाइब्रिडाइजेशन एंड में समझा दूंगा वापस। चलिए let us start, let us start, let us start our lecture. जोश आए बिल्कुल, है ना, जोश आए रखना है, ठीक है। अभी तो आ, पांचवें लेक्चर तक ही पहुंचे हैं, हमारा जर्नी कब तक है, चालीस पैंतालीस लेक्चर तक है। शानदार Organic Chemistry हो जाएगी, टेंशन नहीं, टेंशन नहीं। चलिए, और आज ब्लैक, मतलब ब्लैक क्या, थोड़ी ग्रे पीपीटी करके लेके आए हैं ना। कुछ कुछ बच्चों को ग्रे अच्छा लगता है, कुछ बच्चों को व्हाइट अच्छा लगता है, तो दोनों को खुश रखेंगे हम लोग, ठीक है, दोनों को खुश रखेंगे। ब्लैक पीपीटी भी, मतलब ब्लैक क्या, ग्रेश पीपीटी, इसमें भी आपको मजा आएगा। चलिए let us start, let us start our lecture. देखो ये जो लेक्चर है काफी फंडामेंटल होने वाला है। इसमें मैं आप लोगों को क्या बताने वाला हूं कि कोई सी भी अगर ऑर्गेनिक की रिएक्शन होती है, ठीक है, कोई सी भी ऑर्गेनिक की रिएक्शन होती है तो उसमें कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं, ये चीज हम लोगों को समझनी है सबसे पहले। देखो कोई सा भी अगर ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है, देखिए कोई सा भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है, है ना, जिसे हम लोग रिएक्टेंट बोल सकते हैं, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, सबस्ट्रेट बोलते हैं। बस यार सुनते जाओ शांति से।
कब क्या कराना है, आइसोमेरिज्म कब होगा, जीओसी कब होगी, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, वो सारी टेंशन मेरी है, आप बस प्लीज इसे देखिए, ठीक है। चैट सेक्शन थोड़ा सा छोड़ दीजिए ना, चैट सेक्शन छोड़, चैट सेक्शन से कुछ नहीं होगा यार, है ना। यहाँ पे ध्यान लगाओ जो चीज आपको स्क्रीन पे पढ़ाई जा रही है, ठीक है। ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है उसको मैं क्या बोलता हूं, सबस्ट्रेट बोलता हूं, ठीक है। अब इस ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल पे, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल पे कोई अटैकिंग रिएजेंट ने अटैक किया है ना। अटैकिंग रिएजेंट क्या होते हैं वो भी हम लोग देखने वाले हैं। अब क्या होता है, पहले आपके कुछ इंटरमीडिएट्स बनते हैं। अच्छा, हर इक्वेशन में इंटरमीडिएट बने ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, कभी आपके इंटरमीडिएट्स बन सकते हैं और कभी आपके इंटरमीडिएट्स नहीं बन सकते, डिपेंड करता है रिएक्शन टू रिएक्शन। ये हम एक जनरल रिएक्शन लिख रहे हैं। अब ये intermediates are sometimes converted into products and these intermediates are sometimes converted into byproducts, depending on कि क्या-क्या आपने रिएजेंट लिया है, क्या आपने कंडीशंस रखी हैं। ये एक जनरल रिएक्शन होती है, ये एक जनरल रिएक्शन होती है, जनरल रिएक्शन होती है, ठीक है। अब हम लोगों को इस पर्टिकुलर क्लास में अटैकिंग रिएजेंट क्या होता है, कितने तरीके के होते हैं, ये चीज पढ़नी है। इंटरमीडिएट्स कौन-कौन से होते हैं, कौन-कौन से हमें पढ़ने हैं अच्छे से, वो देखना है। ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल रिएक्ट कैसे करता है, ये चीज हमें देखनी है। देखो, कोई सी भी अगर रिएक्शन है, सुनिए ध्यान से, है ना, कोई सी भी अगर रिएक्शन है तो उसमें आपके बेसिकली दो प्रोसेस होते हैं। कोई सी भी रिएक्शन में आपके दो प्रोसेस होते हैं, कौन-कौन से? एक होता है बॉन्ड ब्रेकिंग, मतलब जो पुराने बॉन्ड है वो क्या करेंगे, टूटेंगे, वो क्या करेंगे, टूटेंगे। और एक होता है बॉन्ड फॉर्मेशन, जो नए बॉन्ड होंगे वो क्या होंगे, फॉर्म होंगे। तो कोई सी भी रिएक्शन हो, कोई सी भी रिएक्शन हो, वो आपकी ऑर्गेनिक की हो, इनऑर्गेनिक की हो, कोई सी भी हो दुनिया में रिएक्शन, उसमें केवल दो प्रोसेस हो सकते हैं, या तो बॉन्ड ब्रेकिंग, बॉन्ड फॉर्मेशन, मतलब दोनों, दोनों होते हैं, साइमल्टेनियसली दोनों होते हैं। जो पुराने बॉन्ड्स होते हैं वो टूटते हैं, नए बॉन्ड्स फॉर्म होते हैं, ठीक है। अब देखो हम लोगों को पढ़ना क्या क्या है, what we need to study. हम लोगों को पता होना चाहिए कि हम लोगों को पढ़ने क्या क्या है। सबसे पहले हमें क्या चीज पढ़नी है, सबसे पहले हमें चीज पढ़नी है कि types of, types of bond breaking. मतलब यार जब बॉन्ड है वो आपके टूटेंगे ना, तभी तो नए बॉन्ड बनेंगे। जो पुराने बॉन्ड है वो क्या करेंगे, टूटेंगे, तभी नए बॉन्ड बनेंगे। तो, तो कितने तरीके से बॉन्ड ब्रेक हो सकता है, टाइप्स ऑफ बॉन्ड ब्रेकिंग हमको पढ़नी है। फिर हमको पढ़ना है कि यार ये देखो, ये देखो मॉलिक्यूल था, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, इस पे अटैकिंग रिएजेंट अटैक कर रहे थे, तो कौन-कौन अटैक कर सकता है, कौन-कौन अटैक कर सकता है, ये चीज हमको पढ़नी है। क्या पढ़नी है, अटैकिंग रिएजेंट पढ़ने हैं हमें। क्या पढ़ने हैं, अटैकिंग रिएजेंट पढ़ने हैं। फिर हमें क्या पढ़ना है, कि यार देखो अटैक तो हो गया, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल था, उसका बॉन्ड टूटा होगा, अटैकिंग रिएजेंट ने अटैक करा होगा, क्या बने होंगे? इंटरमीडिएट्स। क्या बने होंगे? इंटरमीडिएट्स, या फिर इन्हें बोल दो रिएक्शन इंटरमीडिएट्स। ये चीज हमको पढ़नी है। बहुत जबरदस्त क्लास है यार, है ना आज की, ध्यान से सुनते जाइए, बस आप ध्यान से सुनते जाइए। मैं आप लोगों के लूंगा डाउट्स, मैं आप लोगों के सारे लूंगा और फीडबैक भी लेंगे एंड में आपसे, है ना। अच्छा, अब रिएक्शन इंटरमीडिएट्स पढ़ लिए, अब उसके बाद हम क्या पढ़ते हैं? इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स। इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स, इस इन इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स में ही पढ़ते हैं हम लोग inductive, hyper conjugation, resonance, aromatic, और भी सारे, है ना, जो जितने भी हैं सारी की सारी चीज हम इसी में ही पढ़ेंगे। और जो आपका एसिडिक और बेसिक कैरेक्टर होता है वो भी हम लोग पढ़ने वाले हैं, एसिडिक एंड बेसिक कैरेक्टर, ठीक है। ये सारी चीजें हम लोग सब्सिक्वेंट लेक्चर्स में पढ़ने वाले हैं, सारी चीजें बहुत डिटेल में आप लोगों को करवाई जाएंगी, ठीक है, डिटेल में आप लोगों को सारी चीजें करवाई जाएंगी। चलो, है ना। हाँ, अभी यार मैं चैट सेक्शन पे ध्यान नहीं दे रहा हूं, अभी आप लोग मेरी तरफ ध्यान दीजिए ना, स्क्रीन की तरफ ध्यान दीजिए, अभी पढ़ाई करिए, डाउट आप लोगों के बीच में मैं अभी थोड़ी देर में ले लूंगा, ठीक है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कितने तरीके से बॉन्ड ब्रेकिंग हो सकती है, क्योंकि भैया अगर बॉन्ड ब्रेक नहीं होगा तो नया बॉन्ड कैसे बनेगा। तो types of bond breaking, bond breaking कितने तरीके की हो सकती है, सबसे पहले आपको यह समझना है, है ना। ध्यान से सुनते जाइए, एक एक चीज क्लियर हो जाएगी, एक एक चीज क्लियर हो जाएगी, है ना। अभी यार प्लीज चैट सेक्शन पे अभी ध्यान नहीं है मेरा, है ना, आऊंगा चैट सेक्शन पे भी आऊंगा, ठीक है, लेकिन अभी पढ़ो थोड़ा सा, फिर मैं आपके डाउट्स भी ले लूंगा। अपने आप को छोटा कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि थोड़ी स्पेस चाहिए। अब सुनो ध्यान से, ठीक है, है ना। अच्छा, एक बच्चा बोल रहा है सर हम तो पढ़ चुके हैं, फिर भैया निकलो, फिर क्या कर रहे हो यहाँ पे, निकलो फिर भैया, ठीक है। <laughs> हाँ, ध्यान से यहाँ सुनिए, यहाँ सुनिए। बॉन्ड ब्रेकिंग है ना, होता है, जैसे आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर भी तो पढ़ाई होगा आप लोगों ने कभी ना कभी, लेकिन जो छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं वो तो पता चलेंगे आप लोगों को। तो आप लोग बेसिक पे ध्यान दीजिए, है ना। आप लोगों को लगता है कि आपको यार सब कुछ आता है, लेकिन छोटे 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 पॉइंट्स क्या होते हैं, मिसिंग होते हैं, उस पे यार ध्यान दो यार, है ना। जब आपको जो आपको कंटेंट मिल रहा है ना यार ये ऑनलाइन में, जो आपको मैं अभी पढ़ा रहा हूं, वो लाखों रुपए देके ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं बच्चे, है ना। तो उसकी प्लीज वैल्यू करिए और, और अच्छे से पढ़िए, है ना। मेरे को और कुछ नहीं है यार, मेरे को इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। मैंने लाइव क्लासेस पांच बच्चों में भी पढ़ाई है, ठीक है, यूट्यूब पे ही बता रहे हैं ना, और मैंने लाइव क्लासेस हजार बच्चे हैं लाइव क्लास में, उसमें भी पढ़ाई है। मेरे को उससे फर्क नहीं पड़ता कि यार कितने बच्चे आ रहे हैं।
ठीक है, जितने भी आ रहे हैं वो अच्छे से अच्छे तरीके से सीखो, दैट्स इट, दैट्स इट, है ना। थोड़ा सा हम लोग एजुकेशनल वाला माहौल बनाएं, थोड़ा सा एजुकेशनल वाला माहौल। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप लोगों को बिल्कुल मैं इग्नोर कर दूंगा, एंड में मैं रुकूंगा, पाँच दस मिनट मैं रुकूंगा, ठीक है। उसमें दिल भर के जो डाउट हो वो पूछ लेना, कॉमेडी कर लेना, जोक मार लेना, शायरी सुना लेना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी पढ़ने का टाइम है तो अभी थोड़ा सा फोकस होकर पढ़े, फिर मैं आप लोगों को एंड में बिल्कुल डाउट भी लूंगा, ठीक है। डाउट भी लेंगे, टेंशन नहीं, टेंशन नहीं, है ना, टेंशन नहीं। सिलेक्शन पढ़ने से होगा, ज्ञान से सिलेक्शन नहीं होगा, ज्ञान से सिलेक्शन नहीं होगा। मतलब ज्ञान क्या है, वो जो बाहर का ज्ञान है वो केमिस्ट्री पढ़ने से, बायो पढ़ने से, फिजिक्स पढ़ने से ही सिलेक्शन होगा, ठीक है। चलिए, बॉन्ड ब्रेकिंग, कितने तरीके की बॉन्ड ब्रेकिंग हो सकती है? दो तरीके की बॉन्ड ब्रेकिंग हो सकती है। एक एक क्या है, एक है होमोलिटिक, ठीक है, एक है होमोलिटिक, एक है हीटेरोलिटिक, ठीक है। एक होती है होमोलिटिक, एक होती है हीटेरोलिटिक, ठीक है। देखो जब मस्ती करने का समय होता है ना तो मेरे से ज्यादा मस्ती भी कोई नहीं करेगा, ठीक है। जब पढ़ाने का समय है तो मेरे से ज्यादा पढ़ाएगा भी कोई भी नहीं, ठीक है। तो इसलिए अपन को जबरदस्त तरीके से चीजें एक्सट्रीम में करनी है, पढ़ाई तो एक्सट्रीम, मस्ती तो एक्सट्रीम, ठीक है। होमोलिटिक एंड हीटेरोलिटिक, ठीक है। अब होमोलिटिक को और हम क्या बोलते हैं, सिमेट्रिकल बोलते हैं। होमोलिटिक को और हम क्या बोलते हैं, सिमेट्रिकल बोलते हैं। और अगर मेरा दूसरा रूप देखना हो तो और बताओ सेशंस में आया करो, है ना, उसमें अपना अलग ही रूप रहता है, ठीक है। लेकिन पढ़ाई के वक्त थोड़ा पढ़ाई, मस्ती के वक्त बहुत सारी मस्ती, ठीक है। चलो, दो तरीके के बॉन्ड ब्रेकिंग होते हैं, होमोलिटिक एंड हीट्रोलिटिक। होमोलिटिक को और क्या बोलता हूं मैं, सिमेट्रिकल, हीट्रोलिटिक को अनसिमेट्रिकल, ठीक है। होमोलिटिक को और क्या बोल सकते हैं, नॉन पोलर भी बोल सकते हैं। और होमोलिटिक को, है ना, हीट्रोलिटिक को क्या बोल सकते हैं, पोलर बोल सकते हैं, पोलर बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखो क्या होता है, जैसे सपोज करो आपका कोई सा भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है ए बी, मैंने ए और बी क्या ले रखा है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल ले रखा है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल ले रखा है, ठीक है, ठीक है। चलो अब ये है सपोज करो आपका ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल ए बी। अब ये क्या है, नॉन पोलर है, है ना, सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन। एक बॉन्ड का मतलब कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन। तो यहां देखो जरा ए और बी के बीच में क्या ये दो इलेक्ट्रॉन हैं जो दो मैंने गोले लगाए हैं, बोलो हाँ। अगर मुझे ये बॉन्ड तोड़ना है तो ये पता है क्या बोलते हैं, तू तेरी लेके निकल, मैं मेरी लेके निकलता हूं। मतलब जो शेयरिंग हो रही थी इलेक्ट्रॉन की, जो शेयरिंग हो रही थी इलेक्ट्रॉन की, वो एक जना अपना इलेक्ट्रॉन लेके निकल गया, दूसरा जना अपना खुद का इलेक्ट्रॉन लेके चले गया। तो जब बॉन्ड टूटेगा तो ये किसमें टूटेगा, A dot plus B dot. In dot वाले स्ट्रक्चर्स को क्या बोला जाता है, फ्री रेडिकल्स। अभी परेशान होने की बात नहीं है कि भैया फ्री रेडिकल तो पहली बार सुना है, थोड़ी देर में मैं और डिटेल में आपको फ्री रेडिकल पढ़ाऊंगा, लेकिन इतना समझो, जो होमोलिटिक होता है उससे कौन से स्पीशीज बनते हैं? फ्री रेडिकल बनते हैं। और ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि यहां पे ए और बी के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस, ई एन क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इसका डिफरेंस क्या है? ऑलमोस्ट जीरो है। इसका डिफरेंस क्या है? ऑलमोस्ट जीरो। जब डिफरेंस ही ऑलमोस्ट जीरो है तो क्या हो रहा है? तू तेरा इलेक्ट्रॉन लेके निकल, मैं मेरा इलेक्ट्रॉन लेके निकल रहा हूं। यहां पे ऐसा केस हो रहा है, ठीक है, यहां पे ऐसा केस हो रहा है। लेकिन हीट्रोलिटिक में अलग चीज है। हीट्रोलिटिक में क्या हो रहा है, जैसे सपोज करो अगेन ये ए और बी के बीच में बॉन्ड है और यहां पे ये जो ये इलेक्ट्रॉन्स है, ये देखो ये इलेक्ट्रॉन है। अब आपको क्या करना है, ये बॉन्ड तोड़ना है। अब यहां पे आपका जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस है, जो मैं डेल्टा ई एन लिखूंगा, किसमें? हीट्रोलिटिक में, तो डेल्टा ई एन यहां पे नॉट इक्वल्स टू जीरो है, मतलब यहां पे डिफरेंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का होगा। होमोलिटिक में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस नहीं होता, लेकिन हीट्रोलिटिक में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होता है। अब यहां पे दो केसेस हो सकते हैं। <clears throat> देखो, पहला केस ये कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ए की ज्यादा हो और बी की कम हो। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का देसी भाषा में क्या मतलब होता है? पावर, ताकत, बलवान। कौन बलवान है ज्यादा? ए बलवान है। तो ये जो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है कौन लेके जाएगा? ए लेके जाएगा। ए बोलेगा हम ज्यादा ताकतवर हैं। ए पे क्या चार्ज आ गया? नेगेटिव। बी पे क्या आ गया? पॉजिटिव। सही है। दूसरा केस क्या हो सकता है? दूसरा केस हो सकता है ए की ताकत कम हो और बी की ज्यादा हो। बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो इस बार शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कौन लेके जाएगा? बी लेके जाएगा, क्योंकि उसकी ताकत, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। तो ए पे क्या आएगा? पॉजिटिव चार्ज। बी पे क्या आएगा? नेगेटिव चार्ज। तो क्या यहां पे आयंस बन रहे हैं? बोलो हाँ या ना। क्या यहां पे आपको आयंस दिख रहे हैं? बिल्कुल सही है। एक केस में फ्री रेडिकल बन रहे हैं और एक केस पे देखो A plus B minus, A minus B plus, क्या बन रहे हैं? आयंस बन रहे हैं। तो एक केस में फ्री रेडिकल बनते हैं। फ्री रेडिकल अभी टेंशन नहीं लो क्या होता है, वो भी मैं समझा दूंगा, अभी मैं समझा दूंगा। और एक केस में आयंस बन रहे हैं। एक केस में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस जीरो है, मतलब दोनों की सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। एक केस में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस अच्छा खासा है, अच्छा खासा है। ठीक है, आई बात समझ में। अब देखो फेवर कौन करता है, यहां पे जो आपका होमोलिटिक है, होमोलिटिक है, यहां पे नॉन पोलर बॉन्ड है आपका, मतलब पोलैरिटी नहीं है ना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस नहीं है तो पोलैरिटी नहीं है। ये आपके हाई टेम्परेचर्स पे फेवर होता है। कब होता है? हाई टेम्परेचर पे। और हीट्रोलिटिक कब होता है? लो टेम्परेचर पे, लो टेम्परेचर पे। अच्छा, अब एक, एक फंडा सुना है आपने, एक मुझे मेरे को बताना चैट सेक्शन में, है ना, ये बताना कि आप लोगों ने ये फंडा सुना है, लाइक डिसॉल्व लाइक वाला फंडा, ये चीज सुनी होगी कि अगर पोलर सॉल्वेंट है तो वो पोलर में ही डिसॉल्व होता है, नॉन पोलर है तो वो नॉन पोलर में ही डिसॉल्व होता है। तो जो आपका होमोलिटिक है, ये कहां प्रेफर होता है? नॉन पोलर सॉल्वेंट में प्रेफर होता है। It is preferred, it is, ये सुना होगा है ना, preferred in non polar solvent. Non polar solvent हो, क्योंकि ये खुद भी क्या है, नॉन पोलर है, तो नॉन पोलर सॉल्वेंट हो तो कौन सा ब्रेकिंग होएगी? होमोलिटिक ब्रेकिंग होएगी। या फिर अगर सनलाइट प्रेजेंट है तो भी कौन सी ब्रेकिंग होएगी? होमोलिटिक। तो भी कौन सी ब्रेकिंग होएगी? होमोलिटिक, ठीक है। या फिर अगर पर ऑक्साइड प्रेजेंट है तो भी कौन सी ब्रेकिंग होएगी? होमोलिटिक होएगी। अब कुछ बच्चे बोलेंगे भैया परऑक्साइड क्या होता है? अगर ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड हो, ऐसे दो ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड हो, तो इस लिंकेज को क्या बोलते हैं? परऑक्साइड लिंकेज बोलते हैं। तो कौन कौन फेवर कर रहा है इसे? नॉन पोलर सॉल्वेंट या फिर सनलाइट या फिर परऑक्साइड या फिर परऑक्साइड। और जो हीट और जो हीट्रोलिटिक है वो कौन है? पोलर है, तो वो कहां पे फेवर होगा? It is favoured, favoured in polar solvent. यहां पे कौन फेवर होगा? पोलर सॉल्वेंट होगा, तो ये चीज फेवर होगी। हाँ, अब एक कॉमन एक डाउट आया है कि भैया पोलर और नॉन पोलर क्या होता है सॉल्वेंट, ये बता दो। चलो ये भी मैं बता देता हूं अभी, है ना, ये मैं अभी क्लियर कर देता हूं। देखो दो तरीके के आपके सॉल्वेंट होते हैं ना, मेनली, मेनली है ना। देखो अच्छा, पोलर नॉन पोलर समझ लो। जैसे ये है आपका नॉन पोलर। नॉन पोलर का क्या मतलब है? जो डायपोल मोमेंट है उसमें क्या हो? जीरो हो, मतलब कोई भी पोलैरिटी नहीं हो, कोई भी पोलैरिटी नहीं हो, कोई भी पोलैरिटी नहीं हो। जैसे आपका, जैसे आपका आ, मैं एग्जांपल लेना चाहूँ तो सी सी एल फोर, तो स्ट्रक्चर बनाओ, देखो ये है, कोई भी पोलैरिटी है क्या यहाँ पे? नहीं। डायपोल मोमेंट क्या है? जीरो है, तो ये क्या हो जाएगा? नॉन पोलर। जैसे आपका बेंजीन, एग्जांपल्स मैं बता रहा हूं आपको, बेंजीन, जैसे आपका सी एस टू, ये सब क्या है? नॉन पोलर सॉल्वेंट है, नॉन पोलर सॉल्वेंट के एग्जाम्पल है, कोई पोलैरिटी नहीं है, कोई भी चार्जेस नहीं है। और उधर ही होते हैं आपके पोलर सॉल्वेंट, ठीक है। अब पोलर सॉल्वेंट भी दो तरीके के होते हैं, वो किसी और दिन पढ़ेंगे जब हम लोग आगे हमारी केमिस्ट्री देख, ऑर्गेनिक देखेंगे। पोलर का मतलब क्या है? कुछ ना कुछ पोलैरिटी है, मतलब कुछ ना कुछ क्या है, चार्जेस हैं। जैसे आपका एच टू ओ, देखो इधर ओ, इधर एच, इधर एच, तो यहाँ पे चार्जेस होते हैं ना, del plus, del negative, del plus, है ना। जैसे आपका अल्कोहल, जूम बराबर जूम शराबी वाला, है ना, ये क्या रहता है? पोलर सॉल्वेंट रहता है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स हैं पोलर सॉल्वेंट के, पोलर सॉल्वेंट के, ठीक है।
ठीक है। टेम्परेचर की कंडीशन, आपका जो नॉन पोलर बॉन्ड है यहाँ पे ये हाई टेम्परेचर्स पे फेवर करा जाता है, और हीट्रोलिटिक पोलर है, ऑलरेडी उसमें चार्जेस प्रेजेंट हैं, वो जल्दी टूट जाएगा, तो ये आपका लोअर, लोअर टेम्परेचर पे भी हीट्रोलिटिक हो जाता है। सही, thumbs up in the chat section guys, all clear. ये पूरी slide polar solvent, non polar solvent सारी चीजें समझ में आ गई हैं, थम्स अप दे दो, ऑल गुड, कोई समस्या नहीं, कोई समस्या नहीं, ठीक है, <clears throat> ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो, पोलर का मीनिंग क्या है? पोलर का मतलब होता है उसमें पोलैरिटी होना, मतलब उसमें चार्जेस प्रेजेंट होना कुछ। जैसे देखो ये पानी है, ये पानी है, तो इसमें देखो मैंने चार्जेस बनाए, डेल नेगेटिव, डेल पॉजिटिव, तो ये क्या है? पोलर है, है ना। और जैसे सी सी एल फोर है, यहाँ पे नेट डायपोल मोमेंट क्या है? जीरो है, नेट डायपोल मोमेंट क्या है? जीरो है, ठीक है, ठीक है। डेल्टा प्लस कैसे पता चलता है? ये सब बच्चा वैसे तो हम लोग केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ते हैं, ये डेल्टा प्लस और ये सब पता चलता है हमारा जब हम लोग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस देखते हैं दो एटम्स के बीच में, तो वहाँ से हमें आइडिया लगता है, ठीक है। चलो और देखो अब हमें क्या पढ़ना है, अटैकिंग रिएजेंट। हमारा देखो बॉन्ड टूट चुका है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल का बॉन्ड टूट चुका है। बॉन्ड टूटना था पहले, अरे भाई पुराने बॉन्ड टूटेंगे तभी तो नहीं बनेंगे। बॉन्ड टूटना, बॉन्ड ब्रेकिंग हमने पढ़ लिया। अब क्या पढ़ रहे हैं? अटैकिंग रिएजेंट। अब हमारे रिएक्टेंट पे अटैक होने वाला है, अटैक होने वाला है, ठीक है, अटैक होने वाला है, ठीक है। अच्छा, कौन, बेसिकली दो तरीके के अटैकिंग रिएजेंट होते हैं आपके। कौन? इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल ये कौन है, है इस, इसका, इस मतलब इसको हम डिफाइन कैसे करते हैं? This is electron loving species. देखो इलेक्ट्रोफाइल दो वर्ड से मिला हुआ है, इलेक्ट्रो प्लस फाइल। इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रॉन, फाइल मतलब प्यार। ओए होए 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 होए, इसका, इसका इलेक्ट्रॉन के प्रति बहुत सारा प्यार है, इलेक्ट्रॉन के प्रति बहुत सारा प्यार है। इसको मैं किससे रिप्रेजेंट करता हूं? जनरली ई या फिर ई प्लस से भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं। अब मुझे ये बताइए कि हमें प्यार किसकी वजह से होता है, है ना, मतलब हमें प्यार होता है तो क्यों होता है? <clears throat> मतलब जैसे किसी, मतलब इंसान के प्रति नहीं, किसी भी चीज के प्रति क्यों होता है? क्योंकि हमारे पास वो चीज नहीं होती है, है ना, तो हमें वो चीज चाहिए। ऐसे ही तो होता है, ऐसे ही तो होता है, है ना, ऐसे ही होता है ना। तो इसको किसके प्रति प्यार है? इलेक्ट्रॉन के प्रति। तो इस बेचारे के पास पक्का इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, है ना। हाँ, एक लड़का बोल, एक बोल रहा है लड़की की वजह से प्यार होता है। अच्छा, एक तो कुशल जी चले गए ऑक्सीटोसिन हार्मोन में। अच्छा अच्छा अच्छा, मैं दुनियादारी की बात कर रहा हूँ, बायो में नहीं जाना है, बायो में नहीं जाना है। हमको प्यार क्यों होता है, है ना, कोई चीज़ की हमें कमी है, है ना, उस चीज़ को पूरा करने के लिए प्यार होता है, ठीक है। यहाँ पे इसको किसकी कमी है? इलेक्ट्रॉन, मतलब इसको प्यार किससे है? इलेक्ट्रॉन लविंग है, इलेक्ट्रॉन से प्यार है, तो जरूर इस भाई के पास इलेक्ट्रॉन की क्या होगी? डेफिशिएंसी होगी। इलेक्ट्रॉन कमी है बेचारे के पास, तभी तो इलेक्ट्रॉन से प्यार करता है, हाँ या ना, ठीक है, तभी ये प्यार करता है, ठीक है। अब बताइए, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है तो क्या ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना चाहेगा? सुनो सुनो, अब सुनो, क्या ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना चाहेगा? इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना चाहेगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना चाहेगा तो ये क्या हो जाएगा? लुईस एसिड। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? समझ रहे हो? <laughs> ठीक है, ये क्या हो जाएगा? लुईस एसिड हो जाएगा। ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना चाहेगा ना, तो ये क्या हो जाएगा? लुईस एसिड हो जाएगा। अच्छा, मुझे ये बताओ, इस पे चार्ज क्या है? इस पे चार्ज क्या होगा? इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना चाहता है, तो क्या ये खुद का, क्या ये खुद पॉजिटिवली चार्ज होगा? हाँ या ना? अरे यार, खुद अगर पॉजिटिवली चार्ज होगा तो ही तो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर पाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो नेगेटिवली चार्ज है। तो खुद पे क्या चार्ज होगा? खुद पे चार्ज क्या होगा? पॉजिटिव चार्ज होगा। तो इसके एग्जाम्पल क्या हो गए? जैसे H प्लस हो गया एग्जाम्पल इसका, जैसे सी एच थ्री प्लस हो गया, जैसे आपका एन ओ प्लस हो गया, जैसे आपका सी एल प्लस हो गया, जैसे आपका बी आर प्लस हो गया। हाँ या ना? हाँ या ना? सही है। अच्छा, ये पॉजिटिवली चार्ज भी हो सकते हैं एज वेल एज ये न्यूट्रल भी हो सकते हैं। दे कैन बी, या they can be, can be neutral also, neutral molecules having incomplete octet. क्या चीज? इनकम्प्लीट ऑक्टेट। अब इस बात को समझिएगा, है ना, इस बात को समझिएगा। जैसे एग्जाम्पल क्या है इसका, जैसे एग्जाम्पल मैं लिखूं B F three, B F three, तो यहां पे आपका जैसे ये रहा बोरॉन, ये रहा फ्लोरीन, ये रहा फ्लोरीन, ये रहा फ्लोरीन, और बोरॉन के पास एक क्या पड़ा हुआ है? खाली ऑर्बिटल पड़ा हुआ है, एम्प्टी ऑर्बिटल है। ये कौन है? Empty orbital. तो क्या ये इस एम्प्टी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है? बोलो हाँ या ना। इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं? इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन लेने वाले। तो ल-, अगर आपको कुछ लेना है तो कहीं तो रखोगे, कोई तो घर होना चाहिए खाली।
तो वो खाली घर क्या है? एम्प्टी ऑर्बिटल। एम्प्टी ऑर्बिटल है तो आप इलेक्ट्रॉन ले सकते हो, hence you can act as electrophile. B F three हो गया, बी सी एल थ्री हो गया, है ना, बी एच थ्री हो गया, ए एल सी एल थ्री हो गया, ये सारे एग्जाम्पल्स क्या हैं? इलेक्ट्रोफाइल के। इनके पास क्या है? इनके पास क्या है? इनके पास क्या है? इनकम्प्लीट ऑक्टेट है या फिर एम्प्टी ऑर्बिटल्स है। ठीक है, ये चीज सही है। इलेक्ट्रोफाइल्स की इतनी बातें हो गई। हाँ, लुईस एसिड क्या होते हैं? लुईस एसिड होते हैं इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर्स। लुईस एसिड होते हैं इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। बच्चा इसके पास क्या है? इलेक्ट्रॉन की कमी है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, तो ये क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा। तो ये कैसे बिहेव करेगा? लुईस एसिड। ठीक है, चलिए तो फिर हम लोग आगे पढ़ते हैं हमारा न्यूक्लियोफाइल के बारे में, है ना। पहले अब इसके बारे में पढ़ लीजिए, इलेक्ट्रोफाइल हमने पढ़ लिया है, अब आप देखिए न्यूक्लियोफाइल, है ना। अब इसको भी अगर हम ब्रेक डाउन करके देखें तो ये दो वर्ड से बना है, न्यूक्लियो और फाइल, मतलब न्यूक्लियस लविंग। इसको किससे प्यार है? न्यूक्लियस से प्यार है। दिस इज न्यूक्लियस लविंग, ठीक है। और ये क्या होते हैं? दे आर इलेक्ट्रॉन रिच। इनके पास खूब सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं यार, है ना, इनके पास कमी नहीं है, इनके पास खूब सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन रिच हैं। और ये क्या करते हैं? अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं। और इलेक्ट्रॉन डोनर्स को हम लोग क्या बोलते हैं? लुईस बेस बोलते हैं, लुईस बेस बोलते हैं। ये क्या करते हैं? दे आर इलेक्ट्रॉन डोनर, ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे। आई बात समझ में? अब इनको पहचानना कैसे है? जैसे देखो ये, ये कौन है? इलेक्ट्रॉन रिच है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, तो क्या इनके पास एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए? हाँ, इलेक्ट्रॉन रिच है ना यार ये, तो क्या ये खुद नेगेटिवली चार्ज होने चाहिए? बिल्कुल। क्या ये खुद नेगेटिवली चार्ज होने चाहिए? बिल्कुल सही है, है ना। नेगेटिवली चार्ज जैसे, जैसे सपोज करो एच माइनस हो गया, सी एस थ्री माइनस हो गया, सी एल माइनस हो गया, बी आर माइनस हो गया, ओ एच माइनस हो गया, ये सब क्या है? न्यूक्लियोफाइल्स है। न्यूक्लियोफाइल्स को रिप्रेजेंट करने का भी तरीका एन यू माइनस से आप कर सकते हो। न्यूक्लियोफाइल को आप एन यू माइनस के से भी आप रिप्रेजेंट कर सकते हो। और कौन होते हैं यार ये? जैसे न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं ये, पर इनके पास क्या होना चाहिए? एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। और एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम किससे दिखा सकते हैं? लोन पेयर से दिखा सकते हैं। तो they can also be lone pair containing a compounds, they can also be lone pair containing compounds, ये भी हो सकते हैं। जैसे, जैसे आपका पानी एच टू ओ, तो देखो एच टू ओ में ये क्या रहता है? ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के पास क्या रहता है? लोन पेयर रहता है ना, तो डोनेट कर सकता है। तो कैसे बिहेव कर सकता है? न्यूक्लियोफाइल की तरह। अल्कोहल भैया, है ना, जूम बराबर जूम शराबी वाले, ठीक है, तो यहाँ से भी आपके लोन पेयर डोनेट हो सकते हैं। जैसे अमोनिया भैया हो गए, तो यहाँ से भी आपके लोन पेयर डोनेट हो सकते हैं। As well as compounds having, compounds having pi bond, compounds having pi bond, अगर किसी के पास पाई बॉन्ड है तो वो भी डोनेट हो सकते हैं, क्योंकि पाई बॉन्ड क्या होते हैं? लूजली बाउंड होते हैं।
पाई बॉन्ड बहुत ज्यादा स्ट्रांगली बाउंड नहीं होते, sigma bond is a stronger bond than pi bond. तो पाई बॉन्ड क्या होते हैं, लूजली बाउंड होते हैं। जैसे ये है आपका इथीन है, तो यहाँ से क्या हो सकता है आपका, यहाँ से क्या हो सकता है, पाई बॉन्ड को डोनेट कर सकते हैं। ऐसे ही आपका इथाइन है, ये भी आपका पाई बॉन्ड डोनेट कर सकता है। बेंजीन भैया, ये भी आपके पाई बॉन्ड डोनेट कर सकते हैं। तो ये भी कैसे बिहेव कर सकते हैं, एज न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर सकते हैं, करेक्ट। ये भी चीज हो गई। अब और क्या बचा है, और जो चीज बची है वो है रिएक्शन इंटरमीडिएट्स। ये चीज यार हम लोगों को समझना बहुत जरूरी है। यहाँ पे हमको बहुत अच्छे से समझना है कि यार रिएक्शन इंटरमीडिएट्स होते क्या हैं और हम लोगों को पढ़ने क्यों हैं, क्योंकि नेक्स्ट तीन चार क्लासेस में हम लोगों का जो फोकस रहेगा वो इन्हीं पे ही रहेगा, रिएक्शन इंटरमीडिएट्स पे ही, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स जो हम लोग पढ़ेंगे उन्हीं पे ही रहेगा हमारा पूरा फोकस। तो रिएक्शन इंटरमीडिएट हम पढ़ क्यों रहे हैं, है ना, ये चीज हम लोगों को देखनी है ना। तो सबसे पहले तो ये कि रिएक्शन इंटरमीडिएट होते क्या हैं। ये ऐसे स्पीशीज हैं, species which are, which are formed during reaction. ये ऐसे स्पीशी हैं जो रिएक्शन के दौरान बनाए जाते हैं and are, and are finished before completion of reaction, before completion of reaction. मतलब यार ये एक ऐसे स्पीशी हैं जो रिएक्शन के दौरान बनेंगे और रिएक्शन के खत्म होने से पहले ही डिस्ट्रॉय हो जाएँगे, फिनिश हो जाएँगे। ठीक है, रिएक्शन के दौरान ही बने और रिएक्शन के दौरान ही खत्म हो गए। ऐसे स्पीशीज को हम क्या बोलते हैं, रिएक्शन इंटरमीडिएट्स बोलते हैं। And they are highly reactive, they are highly reactive, unstable होते हैं, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा अनस्टेबल होते हैं, इनकी रिएक्टिविटी भयंकर होती है, खतरनाक होती है। अब रिएक्शन इंटरमीडिएट्स अलग-अलग तरीके के होते हैं यार। देखो सबसे पहले जैसे कॉमन जो रिएक्शन इंटरमीडिएट्स हैं वो है कार्बोकैटायन, एक रिएक्शन इंटरमीडिएट अभी हमको पढ़ना है इसके बारे में, है ना। और कौन है आपका, कार्ब अनायन, सुनते जाइए एक बार आप, है ना, सुनते जाइए, ठीक है। और कौन है आपका, फ्री रेडिकल्स, कार्बन का ही मेनली पढ़ते हैं हम लोग, कार्बन फ्री रेडिकल, ठीक है। और कौन से होते हैं, ये तीन तो सबसे ज्यादा कॉमन है, कार्बोकैटायन, कार्बन और फ्री रेडिकल। और कौन से होते हैं, मे बी आप लोगों ने नाम सुना हो, नहीं सुना हो, कोई टेंशन की बात नहीं है, कार्बीन्स, ठीक है। और कौन से होते हैं, नाइट्रीन, ठीक है। और कौन सा होता है, बेंजाइन, ये होता है, ठीक है। ये छह मेन आपके रिएक्शन इंटरमीडिएट्स हैं, उसमें से भी यार ये तीन हम लोगों को अच्छे से डिटेल में पढ़ने हैं, ये तीन हमको पढ़ने हैं, है ना। ये जो लास्ट के तीन हैं, कार्बीन, नाइट्रीन और बेंजाइन, ये हम लोग अभी नहीं पढ़ेंगे, ये जब हम लोग कोई पर्टिकुलर चैप्टर देख रहे होंगे, क्योंकि ये बहुत रेयर है, कार्बीन, नाइट्रीन और बेंजाइन तो बहुत ही ज्यादा रेयर है, ये तीन सबसे ज्यादा कॉमन है और इसी पे ही हमारा पूरा फोकस होना चाहिए।
जब एकाध इक्वेशन में कभी कार्बीन, कभी नाइट्रीन, कभी बेंजीन आया आगे तो उसे हम लोग वहीं पे ही डिस्कस कर लेंगे। अभी मैं आप लोगों को कार्बोकटायन के बारे में बता दूंगा, देखना बहुत सारे मिथ वापस क्लियर होंगे, कार्बोअनायन के बारे में बताऊंगा और हम लोग फ्री रेडिकल के बारे में अभी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं कार्बोकटायन को। कार्बोकटायन नाम से क्या पता चल रहा है, नाम से क्या पता चल रहा है, कार्बोकटायन, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज मतलब पॉजिटिव, ऐसे लिखो पॉजिटिव चार्ज ऑन कार्बन भैया, कार्बन भैया पे कौन है, पॉजिटिव चार्ज है। जैसे example C H three plus carbocation है, बिल्कुल है, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है ना, हो गया काम। C H three C H two plus बिल्कुल सही है। ऐसे ही ये हो गया, जैसे ये आपका कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज देखो, ये भी क्या हो गया आपका कार्बोकटायन हो गया। अब कुछ स्पेशल टाइप के कार्बोकटायन है वो भी आपको पता होने चाहिए। ये देखो जैसे C H two double bond C H C H two positive, ये तो ये कौन सा कार्बोकटायन है, ये है अलाइलिक कार्बोकटायन। मैंने आप लोगों को ये ग्रुप समझाए हैं कि यार अलाइलिक ग्रुप कौन सा होता है, कट, आ, विनाइलिक ग्रुप कौन सा होता है, ठीक है। जैसे देखो ये जो है C H two double bond C H, इसके बाजू वाला कार्बन जिसको मैं येलो से मार्क कर रहा हूं, अगर इसके बाजू वाले कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है तो ये क्या हो जाएगा, अलाइलिक कार्बोकटायन हो जाएगा। और अगर उधर ही कुछ ऐसी पिक्चर है C H two double bond C H positive, मतलब जो डबल बॉन्डेड कार्बन है, जैसे देखो जिसको मैं अगेन येलो से मार्क करूं, ये, ये वाला डबल बॉन्डेड कार्बन है, उसी पे ही अगर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है तो इसका नाम क्या है, इसका नाम क्या है, विनाइलिक कार्बोकटायन। इसका नाम क्या है, विनाइलिक कार्बोकटायन। आई बात समझ में? अगर डबल बॉन्डेड वाले के बाजू वाले कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है तो अलाइलिक, और डबल बॉन्डेड वाले पे ही है तो विनाइलिक। और उधर ही अगर सपोज करो ये बेंजीन रिंग है, जैसे ये देखो ये बेंजीन रिंग हो गई, और इस पे आपका सी एच टू लगा हुआ है और प्लस लगा हुआ है, मतलब बेंजीन रिंग से लगे हुए कार्बन पे, अगेन देखो इसको येलो मार्क कर दो, बेंजीन रिंग से लगे हुए कार्बन पे अगर पॉजिटिव चार्ज है तो इसका नाम क्या आ जाता है, बेंजाइलिक आ जाता है। इसका नाम क्या आ जाता है, बेंजाइलिक कार्बोकटायन। आई बात समझ में? इसका नाम क्या है, बेंजाइलिक कार्बोकटायन है। तो ये कुछ स्पेशल टाइप के कार्बोकटायन है, इनके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए, मतलब नाम इनके पता होने चाहिए आपको। कोई भी पूछ सकता है कि अलाइलिक कार्बोकटायन बताओ, विनाइलिक बताओ। अब इन सब की स्टेबिलिटी हम लोग बाद में देखेंगे, आएंगे सभी की वापस से ये लोग आएंगे, इनकी स्टेबिलिटीज देखी जाएंगी वो थोड़े समय बाद, ठीक है। अब देखो क्या कार्बोकटायन पे पॉजिटिव चार्ज है? हाँ। तो क्या ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है? अब कुछ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स लिख रहे हैं इसके। क्या ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है? हाँ या ना? बिल्कुल सही है। तो क्या इसको इलेक्ट्रॉन से प्यार होगा? हाँ। हमें किससे प्यार होता है? जो हमारे अंदर कमी है, है ना। हमारे अंदर कमी किसकी है? इलेक्ट्रॉन की। तो हमको किससे प्यार है? इलेक्ट्रॉन से ही प्यार है। तो क्या मैं इसको इलेक्ट्रोफाइल बोल सकता हूं? बोलो हाँ या ना। बिल्कुल बोल सकते हो भैया, है ना। इलेक्ट्रोफाइल आप बिल्कुल इसे बोल सकते हो, ठीक है भैया।
ये क्या रहता है? डायामैग्नेटिक होता है। ये क्या होता है? डायामैग्नेटिक होता है। और इसके पास क्या होता है? एक एम्प्टी ऑर्बिटल जरूर होता है। अब देखो ये चीज बहुत जरूरी है समझना, इसके पास क्या होता है? एम्प्टी ऑर्बिटल होता है। कैसे? बहुत ही बेसिक सा कार्बोकैटायन लो आप, जैसे सी एच थ्री प्लस ले लो, सी एच थ्री प्लस ले लो, ये कार्बोकैटायन ले लो, ठीक है। इसका मैं स्ट्रक्चर बनाना चाहूं तो पहले तो देखो आप लोग कार्बो, अ, कार्बन की, अ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो। तो कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जैसे वन एस टू हो गया, टू एस टू, न्यूट्रल की लिख रहे हैं ना, न्यूट्रल की लिख रहे हैं, टू पी टू ऐसा होता है। तो यहाँ पे देखो ये रहा टू एस और ये रहा टू पी। क्या इसके पास टोटल चार ऑर्बिटल्स हैं? एक टू एस में हो गया और तीन टू पी में हो गए। तो यहाँ पे ये तीन ऑर्बिटल्स तो ऐसे देखो बॉन्डिंग में काम ले रहा है। तीन तो कहाँ ले रहा है? बॉन्डिंग में काम ले रहा है, हाइड्रोजन के साथ तीन बॉन्ड बना रहा है ना, तो ये तीन तो कहाँ चले गए होंगे? बॉन्डिंग में चले गए होंगे। तो क्या ये जो लास्ट वाला ऑर्बिटल होगा, क्या इसके पास ये खाली पड़ा हुआ होगा? बिल्कुल। ये क्या होगा? इसका एम्प्टी ऑर्बिटल होगा। तो इसके पास क्या होता है? एम्प्टी ऑर्बिटल होता है। ऐसे ये, ये क्या होता है इसके पास? एम्प्टी ऑर्बिटल। ये क्या है इसके पास? एम्प्टी ऑर्बिटल है। इस एम्प्टी ऑर्बिटल के ही चलते आगे हम लोग पढ़ते हैं कि रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन। मे भी आपने नाम सुना हो नहीं सुना हो, उसकी कोई टेंशन की बात नहीं, सारी चीज मैं आप लोगों को बताऊँगा ही वापस। तो ये जो कार्बोकैटायन है इसमें हम लोग पढ़ते हैं रीअरेंजमेंट, ठीक है। तो रीअरेंजमेंट क्यों हो पाता है? रीअरेंजमेंट का सीधा सीधा जो रीजन होता है, डायरेक्ट रीजन, वो क्या है? क्योंकि कार्बोकैटायन के पास क्या है? एम्प्टी ऑर्बिटल है, तभी वो रीअरेंज कर पाता है, ठीक है। अभी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, ये चीज आप, आगे आप लोगों को समझ में आ जाएगी, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन पे यार क्या होता है, मैंने कहीं कहीं जगह देखा है कि यार हाइब्रिडाइजेशन पे बच्चे बहुत जल्दी कमेंट कर देते हैं कि कार्बोकैटायन की हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, है ना। तो दुनिया में सारे कार्बोकैटायन की हाइब्रिडाइजेशन sp2 हो ऐसा कुछ जरूरी नहीं है यार। तो हाइब्रिडाइजेशन पे आप लोगों को ऐसा कोई जनरल कमेंट नहीं करना है कि सारे कार्बोकैटायन sp2 होते हैं। जैसे, जैसे आपका जैसे सी एच थ्री प्लस है, इसकी हाइब्रिडाइजेशन निकालने जाओगे तो बिल्कुल sp2 आएगी, बिल्कुल आएगी, बिल्कुल आएगी, ठीक है। लेकिन उधर ही अगर आप सपोज करो विनाइलिक की निकालते हो, सपोज करो इसकी निकालते हो, इसकी, तो इसकी क्या आएगी? sp आएगी। इसकी क्या आएगी? sp आएगी, है ना, क्योंकि एक आपका, आ, मतलब दो सिग्मा बॉन्ड है, है ना, दो बॉन्ड पेयर है, ठीक है। पाई बॉन्ड तो हम लोग हाइब्रिडाइजेशन में काउंट करते नहीं है, तो इसकी कितनी आएगी? sp आएगी। तो जनरल कमेंट करने से हम लोगों को बचना है। अगर मैं ये बोलूं कि कार्बोकैटायंस आर sp2 hybridised, तो ये इनकम्प्लीट स्टेटमेंट है। कुछ कार्बोकैटायन sp2 बिल्कुल होते हैं, लेकिन कुछ आपके sp वाले भी मिल जाएँगे, बिल्कुल मिल जाएँगे आप लोगों को।
ठीक है, तो आप लोगों को जनरल कमेंट नहीं करना है, और बच्चे जनरल, जनरल कमेंट कर देते हैं कि नहीं नहीं यार ये तो sp2 ही है, है ना, ये तो sp2 कार्बोकैटायन तो sp2 ही होता है। CH3 प्लस के बारे में अगर कोई पूछे तो ये बिल्कुल sp2 है, ये बिल्कुल sp2 है, सही बात है। और इसकी जैसे CH3 प्लस के बारे में बात करें तो इसकी शेप भी क्या है, ट्राइगोनल प्लेनर है, इसकी शेप भी ट्राइगोनल प्लेनर है। लेकिन जनरल कमेंट नहीं करना है कि ऑल कार्बोकैटायंस आर sp2 hybridised, ना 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 ना, जनरल कमेंट करने से हम लोग बचेंगे। सेम कार्बा अनायन के साथ है, देखिए है ना, कार्बा अनायन में भी क्या होता है, बच्चों को कुछ ना कुछ मिथ होते हैं। हो सकता है ये चीज आप लोगों ने पढ़ रखी हो पहले, लेकिन ये मिथ क्लियर करना बहुत जरूरी है, है ना, तभी आप लोग बस शांति से आराम से लेक्चर देखते जाओ, ठीक है। कार्बो, कार्ब अनायन, ये चीज नाम से ही समझ में आ रहा है, कार्बन पे क्या होगा, negative charge, negative charge on carbon भैया, कार्बन भैया पे कौन होगा, नेगेटिव चार्ज होगा, जैसे CH3 माइनस, ठीक है, जैसे CH3 CH2 माइनस, जैसे ये वाला माइनस, देखो ना सब कार्बन पे मैं क्या लगा रहा हूं, नेगेटिव चार्ज लगा रहा हूं, जैसे CH2 double bond CH CH2 minus, ये कौन सा हो जाएगा, क्या ये अलाइलिक ग्रुप दिख रहा है आपको? बिल्कुल, ये कौन सा है, अलाइलिक, कौन सा ग्रुप है, अलाइलिक, और कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है तो कार्ब अनायन, कार्ब अनायन, जैसे CH2 double bond CH minus, ये क्या हो जाएगा आपका, विनाइलिक, और कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है तो कार्ब अनायन, ठीक है। जैसे ये बेंजीन रिंग है, जैसे ये बेंजीन रिंग है और इस पे CH2 माइनस, तो ये क्या है, बेंजीन रिंग से लगे हुए कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है, तो ये कौन सा ग्रुप हो जाएगा, बेंजाइलिक कार्ब अनायन, ये क्या हो जाएगा, बेंजाइलिक कार्ब अनायन हो जाएगा। सही है, हाँ या ना, यहां तक करेक्ट है, ठीक है, यहां तक करेक्ट है। तो अब देखो इसके पास क्या होता है, कंप्लीट ऑक्टेट होता है ना, और इस पे नेगेटिव चार्ज है तो इसे मैं क्या बोल सकता हूं, इलेक्ट्रॉन रिच बोल सकता हूं, बिल्कुल सही है। ये क्या है आपका, इलेक्ट्रॉन रिच है, और इलेक्ट्रॉन रिच है और इस के पास नेगेटिव चार्ज है, तभी तो इलेक्ट्रॉन रिच है। नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या, इलेक्ट्रॉन भरपूर है, और ये इट हैज कंप्लीट ऑक्टेट, इसको कोई समस्या नहीं है। जैसे पिछले वाले में था क्या था, इनकम्प्लीट ऑक्टेट था क्योंकि एम्प्टी ऑर्बिटल प्रेजेंट था, तीन ही बॉन्ड बना रहा है यहाँ पे सी एच थ्री प्लस तो, लेकिन ये क्या है, कंप्लीट ऑक्टेट है इसके पास क्योंकि नेगेटिव चार्ज आ गया है, उस नेगेटिव चार्ज ने इसका ऑक्टेट बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है, ठीक है। ये क्या कर सकता है, अपने लोन पेयर डोनेट कर सकता है, और ये एक तरीके से न्यूक्लियोफाइल की तरह भी बिहेव कर सकता है, और न्यूक्लियोफाइल और अपने लोन पेयर डोनेट कर सकता है, और लोन पेयर डोनर्स क्या होते हैं, लुईस बेस होते हैं। और ऐसे ही ये क्या कर सकता है, जैसे इसमें एक पॉइंट जैसे बच गया, इसमें ये क्या कर सकता है, एक्सेप्ट कर सकता है, अपने इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करेगा ना ये, तो ये कैसे बिहेव कर सकता है, लुईस एसिड की तरह बिहेव करता है। लुईस एसिड क्या कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर्स, और इलेक्ट्रॉन डोनर्स कौन होते हैं, लुईस बेस।
तो कार्ब अनायन लुईस बेस की तरह काम कर सकता है। और ये भी क्या होता है आपका, डायामैग्नेटिक होता है। ये भी क्या होता है, डायामैग्नेटिक होता है, कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसके पास नहीं होता, ठीक है। अब अगेन मैं जैसे हाइब्रिडाइजेशन की बात करूं तो हाइब्रिडाइजेशन में अब आपको अगेन बचना है। जैसे चलो आप लोगों से सवाल पूछता हूं, आप लोगों के मिथ टूटेंगे यहाँ पे, है ना। जैसे देखो सी एच थ्री माइनस है, इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालो। जैसे इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालोगे तो ऐसे करोगे ना, सी, ये इधर एच, ये इधर एच, ये इधर एच, और यहाँ पे क्या हो गया इसका लोन पेयर हो गया। तो तीन तो यहाँ पे क्या दिख रहे हैं, बॉन्ड पेयर, ठीक है, एक क्या दिख रहा है, लोन पेयर। तो हाइब्रिडाइजेशन आप क्या बोल दोगे, S P three, S P three बोल दोगे। लेकिन अगर मैं ये बोलूं क्या दुनिया में सारे के सारे कार्बन अनायन एस पी थ्री हैं, तो ये गलत हो जाएगा। जैसे देखो ये है अलाइलिक बनाते हैं, सॉरी ये रहा है ना, ये रहा अलाइलिक, अलाइलिक कार्बन अनायन है ना, हाँ। अब इसमें अगर मैं इसकी हाइब्रिडाइजेशन पूछूं, किसकी, इसकी हाइब्रिडाइजेशन पूछूं इस वाले कार्बन की, तो क्या रहेगी। अब यहाँ पे यार एक कॉन्सेप्ट लगता है, रेजोनेंस का कॉन्सेप्ट लगता है ना, ठीक है। ये चीज आप लोगों को बाद में समझाऊँगा, वापस से जब रेजोनेंस पढ़ेंगे तो सारी चीज मैं आपको समझाऊँगा, लेकिन इसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है, एस पी टू होती है। अभी, अभी के लिए इतना सा ध्यान रखो। हम लोग कब पढ़ेंगे, will study, will study in resonance. इसकी हाइब्रिडाइजेशन निकालना आप लोगों को रेजोनेंस में मैं सिखाऊँगा, ठीक है। लेकिन हाइब्रिडाइजेशन इसकी आएगी क्या, एस पी टू आएगी। कैसे आएगी वो रेजोनेंस में आप लोगों को पता चल जाएगी। तो दुनिया, मतलब ये बोलना, ये जनरल कमेंट देना कि दुनिया में जो जितने भी कार्ब अनायन है सबके सब एस पी थ्री हैं, तो वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो हम लोगों को जनरल स्टेटमेंट देने से इसे बचना है, अवॉइड करना है, ठीक है। ऐसे ही जो आपका लास्ट रिएक्शन इंटरमीडिएट है वो है carbon free radical, carbon free radical, ठीक है। अब देखो ये जो कार्बन फ्री रेडिकल होते हैं इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशी भी बोलते हैं। इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज भी बोलते हैं। कैसे, जैसे ये है आपका सी एच थ्री डॉट, इसको ध्यान से देखो तो ऐसा है, देखो सी, ये इधर एच, इधर एच, इधर एच, और ये रहा आपका जो एक ऑर्बिटल बचा है उसमें ये एक इलेक्ट्रॉन ऐसे फिट कर दो। तो कितने बॉन्ड पेयर हैं, तीन, तीन बॉन्ड बना रहा है ना, बिल्कुल तीन बॉन्ड बना रहा है तो छह इलेक्ट्रॉन होंगे और एक इलेक्ट्रॉन इसके ऑर्बिटल में प्रेजेंट है, तो यहाँ पे कितने हो गए आपके, सेवन इलेक्ट्रॉन्स हो गए, सेवन इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ठीक है। तीन बॉन्ड तो छह इलेक्ट्रॉन और एक ऑर्बिटल में एक और इलेक्ट्रॉन है, तो कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, सात इलेक्ट्रॉन हो गए। तभी इन्हें हम क्या बोल रहे हैं, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशी। तो ये जो डॉट का मतलब है ये क्या होता है, फ्री रेडिकल। जैसे आपका और एग्जांपल्स देखो तो C H three C H two dot हो गया। जैसे अलाइलिक बेंजाइलिक और ये सब दिखाऊं, C H two double bond C H C H two dot, तो ये क्या हो जाएगा आपका allylic free radical, F R free radical बोल रहा हूं। ये क्या हो जाएगा बताना जरा, देखो एकदम याद करा देंगे आप लोगों को, वीडियो जब तक एंड तक देखोगे ना तो अलाइलिक बेंजाइलिक विनाइलिक सब याद हो जाएगा कि कैसे दिखते हैं। ये कौन सा हो जाएगा, विनाइलिक। ये वापस सारे आएँगे जब हम लोग इनकी स्टेबिलिटीज पढ़ेंगे तो वापस इन सब का जिक्र करेंगे, टेंशन लेने की बात नहीं है ना।
याद सब करा देंगे, बस रेगुलरली फॉलो करना है सीरीज को, ठीक है। ये क्या हो जाएगा आपका बेंजाइलिक फ्री रेडिकल, ठीक है। और जल्दी ही लाइव क्लासेस के साथ भी आ रहे हैं ना, टेंशन नहीं लेनी है, लाइव क्लासेस ही लेंगे, मजेदार है ना, मजा आता है उसमें, आप लोगों से बढ़िया इंटरेक्शन होता है और अच्छा फील गुड फैक्टर है उसमें, ठीक है। चलिए अच्छा, अब इनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्या ये न्यूट्रल है? हाँ, कोई चार्ज नहीं होता, कार्बोकैटायन पे पॉजिटिव चार्ज, कार्बोअनायन पे नेगेटिव चार्ज, लेकिन ये भैया कौन है? न्यूट्रल है, ये न्यूट्रल है, ठीक है। ऑक्टेट कंप्लीट होगा या इनकम्प्लीट होगा? सोचो, ऑक्टेट इनकम्प्लीट, सात इलेक्ट्रॉन है ना यार, कंप्लीट तो आठ से होता, लेकिन सात है तो इलेक्ट्रॉन की कमी है, इलेक्ट्रॉन की कमी है तो कौन है ये? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। और इलेक्ट्रॉन की कमी है तो इनको प्यार भी किससे है? इलेक्ट्रॉन से ही, तो ये कौन हो जाएँगे? इलेक्ट्रोफाइल्स हो जाएँगे, इलेक्ट्रोफाइल्स हो जाएँगे, ठीक है। अब एक खास पॉइंट किससे लिखें? ग्रीन से लिखें, हाँ ग्रीन से विजिबल रहेगा ना, ठीक है। They are neither Lewis acid, ये ना ही लुईस एसिड है नॉर लुईस बेस, ना ही लुईस एसिड है ना ही लुईस बेस है। है क्यों? क्योंकि देखो ना ही इनके पास कार्बोकैटायन जैसे छह इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना, और ना ही इनके पास कार्ब अनायन जैसे आठ इलेक्ट्रॉन्स है, ये बीच में फंसे हुए हैं यार, तो ये समझ नहीं पा रहे हैं कि यार हम इलेक्ट्रॉन ले या दें। तो they neither act as Lewis acid, ना ही ये इलेक्ट्रॉन लेना चाहते हैं, neither act as Lewis base, ना ही ये इलेक्ट्रॉन देना चाहते हैं, ठीक है। तो ये बीच में फंसे हुए हैं, they act neither as Lewis acid nor as Lewis base. और ये क्या है आपके? पैरामैग्नेटिक है। ये कौन है? पैरामैग्नेटिक है। दिख ही गया होगा यार, दिख ही गया होगा। ये जो ये वाला इलेक्ट्रॉन है ना, ऑड इलेक्ट्रॉन, ये कौन है? अनपेयर्ड है। This is unpaired, unpaired odd electron, और ऑड इलेक्ट्रॉन है तो ये क्या रहेगा? पैरामैग्नेटिक ही रहेगा। आई बात समझ में? यहां तक चीज क्लियर हो गई है, यहां तक चीज क्लियर हो गई है। अब सुनो, अब सुनो, अब हम लोग ये रिएक्शन इंटरमीडिएट पढ़ क्यों रहे हैं और आगे के जो तीन चार लेक्चर्स रहेंगे उसमें मेरा पूरा फोकस क्या रहेगा? स्टेबिलिटी ऑफ रिएक्शन इंटरमीडिएट पे मेरा पूरा फोकस रहेगा। देखो एक जनरल सी मैं रिएक्शन है तो अभी मैं देखो बहुत शानदार सी चीज समझाने वाला हूं और बेस बताने वाला हूं कि नेक्स्ट तीन चार लेक्चर्स में जो हम पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे, इंडक्टिव पढ़ेंगे, रेजोनेंस पढ़ेंगे, एरोमेटिसिटी, हाइपर कॉन्जुगेशन, ये सब जो चीजें पढ़ेंगे, एसिडिक कैरेक्टर, बेसिक कैरेक्टर, ये सब क्यों पढ़ रहे हैं, ये सब हम पढ़ रहे हैं स्टेबिलिटी ऑफ रिएक्शन इंटरमीडिएट के लिए। और स्टेबिलिटी ऑफ रिएक्शन इंटरमीडिएट निकालना क्यों जरूरी है वो मैं अभी समझाने वाला हूं। मतलब बेसिकली आपको बेस देने वाला हूं कि नेक्स्ट तीन चार लेक्चर्स हम पढ़ क्यों रहे हैं। रेजोनेंस पढ़ लिया, बहुत अच्छी बात है, पढ़ा क्यों ये तो पता होना चाहिए ना यार, ठीक है। तो वो बेस बताने वाला हूं। जैसे देखो कोई सी भी सपोज करो ये रिएक्शन है, ए से जा रहा है सी, ये आपकी क्या है, फाइनल रिएक्शन है, ये आपकी फाइनल रिएक्शन है सपोज करो, ठीक है। अब ये सपोज करिए ये टू स्टेप रिएक्शन है, कितने स्टेप रिएक्शन है, टू स्टेप रिएक्शन है। सपोज करो ए जा रहा है बी से, ठीक है, और सेकंड स्टेप क्या है, बी जा रहा है सी में। ये सपोज करो टू स्टेप आपकी रिएक्शन है, टू स्टेप आपकी रिएक्शन है। जो पहली जो रिएक्शन है वो सपोज करो स्लो है और जो सेकंड रिएक्शन है वो सपोज करो फास्ट है। और ये जो स्लो रिएक्शन होती है, जैसे सपोज करो यहाँ पे दस स्टेप होते, जो स्लोएस्ट स्टेप होता है ना उसको हम क्या बोलते हैं, आरडीएस बोलते हैं। आरडीएस का यहाँ पे फुल फॉर्म लिख देता हूं। आरडीएस का फुल फॉर्म क्या होता है, rate determining, rate determining step. मतलब जो स्लोएस्ट स्टेप होता है ना, जो स्लोएस्ट स्टेप होता है वो वो होता है रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। मतलब उसी स्टेप से पूरी ओवरऑल रिएक्शन की रेट आप डिटरमाइन करते हो। जैसे यार इसकी आप एग्जांपल पता है कैसे ले सकते हो, जैसे सपोज करो ऑफलाइन क्लास चल रही है ना, ऑफलाइन क्लास चल रही है, है ना, टीचर पढ़ा रहा है, टीचर ने ब्लैक बोर्ड पे लिख दिया, ठीक है, सामने सपोज करो दस बच्चे प्रेजेंट हैं, है ना, दस बच्चे बैठे हुए हैं साम, सामने, टीचर ने लिख दिया बोर्ड पे, सबको सबको जो भी लिख रहा था उसने पूरा बोर्ड भर दिया। अब नौ बच्चे तो भैया फास्ट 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 लिख लेते हैं, ठीक है, एक बच्चा उनमें से स्लो है, उसने भैया बहुत समय लगा दिया पूरा का पूरा बोर्ड कॉपी करने पे। तो अब जब तक वो स्लोएस्ट बच्चा लिख नहीं लेता तो क्या वो टीचर बोर्ड को मिटा सकता है क्या? नहीं, है ना, मतलब आइडियल टीचर होगा वो नहीं मिटाएगा, है ना, वो यही चाहेगा कि यार पहले सारे बच्चे लिख ले। तो क्या उस स्लोएस्ट बच्चे की वजह से पूरी क्लास को भी वेट करना पड़ेगा? हाँ। तो ओवरऑल रेट, मतलब जिस रेट से या जिस स्पीड से टीचर पढ़ाएगा वो किस पे डिपेंड करेगी, उस स्लोएस्ट बच्चे पे ना। अगर सपोज करो वो स्लोएस्ट बच्चा फास्ट लिखने लग गया तो टीचर भी थोड़ा सा फास्ट पढ़ा सकता है, उसका जो आ, लिखेगा वो मतलब ज्यादा कवर, ज्यादा टॉपिक कवर कर सकता है। तो किस पे डिपेंड कर रही है पूरी की पूरी रेट, किस पे डिपेंड कर रही है? स्लोएस्ट बच्चे पे। <coughs> आई बात समझ में? ऐसे ही आपके केमिकल रिएक्शन में होता है, जो स्लोएस्ट स्टेप होता है उस पे ओवरऑल रेट डिपेंड करती है, तो उसी को ही हम क्या बोलते हैं, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। अब देखो सपोज करो, सपोज करो यहां पे देखना बड़े शानदार तरीके से आपको सारी चीज समझ में आ जाएगी। तीन सिनेरियो मैं लेने वाला हूं, कितने? तीन सिनेरियो मैं लेने वाला हूं। देखो सपोज करो पहले नॉर्मल सिनेरियो में, नॉर्मल सिनेरियो में ये जो स्लोएस्ट स्टेप है ये हंड्रेड सेकंड लेती है, ठीक है, और ये जो फास्ट स्टेप है ये सपोज करो दो सेकंड लेती है। तो टोटल टाइम कितना लग रहा है रिएक्शन को? एक सौ दो सेकंड, ठीक है।
अब आपने क्या करा, रेट को फास्ट किया, दोनों की, पहली की रेट को भी फास्ट करा और दूसरे की भी रेट को फास्ट करा। आपने सपोज करो रेट डबल कर दी, स्पीड डबल कर दी, तो क्या टाइम आधा हो जाएगा? तेजी तेजी से करने लग गए ना, तो टाइम क्या हो जाएगा, आधा। तो इस 100 सेकंड का अब सपोज करो ये 50 सेकंड में ही होने लगी, बिल्कुल, और ये एक सेकंड, सॉरी दो सेकंड का एक सेकंड होने लगी। अब टाइम कितना लगा, 51 सेकंड लगा, ठीक है। आपने इसमें दोनों की रेट को बढ़ाया, फर्स्ट स्टेप की रेट को भी बढ़ा दिया और सेकंड स्टेप की रेट को भी बढ़ा दिया, तो रेट आपकी आ गई, टोटल टाइम जो लग रहा है वो आ गया 51 सेकंड्स। थर्ड केस में आपने क्या करा, सिर्फ और सिर्फ जो स्लोएस्ट स्टेप थी, जो ये पहली स्टेप थी, इसको बढ़ाया आपने, मतलब इसकी रेट बढ़ाई, इसकी रेट डबल कर दी, तो इसका टाइम क्या हो जाएगा, आधा। तो इसका इनिशियली कितना लग रहा था, 100 नॉर्मल, आधा हो जाएगा तो कितना हो गया इसका, 50 सेकंड हो गया। और बी तो बोल रही, मतलब जो सेकंड स्टेप है वो तो बोल रहा है हम तो वैसे ही फास्ट है यार, हमको चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। तो 2 सेकंड था, इसको आपने 2 ही सेकंड रहने दिया। तो अब टोटल टाइम कितना लगा, 52 सेकंड। देखो जरा ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, है ना, जब आपने दोनों की रेट बढ़ाई, है ना, ये देखो ये जो 51 आया है ये क्या है, when both step rate increased, जब दोनों स्टेप की आप दोनों स्टेप की रेट इंक्रीज कर रहे हो तो कितने लग रहे हैं, 51 सेकंड लग रहे हैं। और जब आपने केवल स्लोएस्ट स्टेप की इंक्रीज करी, when slowest step rate increased, तो कितने टाइम लग रहा है, कितना टाइम लग रहा है, 52 सेकंड लग रहे हैं। क्या ज्यादा डिफरेंस है क्या? नहीं। तो मेजर इंपैक्ट कौन मारता है, मेजर इंपैक्ट मारता है अगर आप स्लोएस्ट स्टेप को फास्ट कर दो जैसे तैसे। स्लोएस्ट स्टेप को अगर आप फास्ट कर दोगे तो ओवरऑल रेट ऑफ रिएक्शन अपने आप बढ़ जाएगी। तो हमको क्या करना है, हमारी रिएक्शंस में स्लोएस्ट स्टेप आपको फाइंड करना है, और स्लोएस्ट स्टेप फाइंड करना है उसको अगर आप तेज कर दोगे तो ओवरऑल रिएक्शन तेज हो जाएगी। अब क्या ये बताओ, देखो ओवरऑल रिएक्शन आपकी क्या थी, ए जा रहा है सी में, तो क्या ये जो बी है क्या ये रिएक्शन इंटरमीडिएट है? हाँ, ये बीच में आ रहा है ना यार रिएक्शन में, फाइनली तो नहीं दिख रहा है, फाइनली तो आपका A is getting converted into C, तो बी तो कहीं भी नहीं बन रहा, तो बी क्या है, रिएक्शन इंटरमीडिएट है। अब सपोज करो, अब ध्यान से सुनना, आपको इस फर्स्ट रिएक्शन जो स्लो है आपकी उसको फास्ट करना है, उसको फॉरवर्ड लेके जाना है आपको बहुत ज्यादा। तो अगर आपका रिएक्शन इंटरमीडिएट स्टेबल होगा तो क्या आपकी पहली रिएक्शन फॉरवर्ड जाना चाहेगी, स्टेबिलिटी की तरफ जाना चाहती है यार सारी की सारी रिएक्शन। तो रिएक्शन जितनी ज्यादा फॉरवर्ड जाना चाहेगी वो उतनी तेज हो जाएगी।
और अगर वो तेज हो गई, स्लोएस्ट स्टेप तेज हो गया, तो आपकी अल्टीमेटली फाइनल रिएक्शन भी तेज हो जाएगी। तो क्या पता चला हमें कि जो रेट है किसी भी रिएक्शन की, वो किस पे डिपेंड करती है? वो डिपेंड करती है स्टेबिलिटी ऑफ रिएक्शन इंटरमीडिएट पे। क्यों? क्योंकि अगर रिएक्शन इंटरमीडिएट जितना ज्यादा स्टेबल होगा, रिएक्शन उतनी ज्यादा फॉरवर्ड जाना चाहेगी, जितनी ज्यादा फॉरवर्ड जाना चाहेगी वो उतनी फास्ट हो जाएगी। तो जो रेट ऑफ रिएक्शन है that is directly proportional to stability of reaction intermediate. ध्यान रखना ये बात है ना, रिएक्शन इंटरमीडिएट जितना ज्यादा स्टेबल बनेगा उतनी ज्यादा जो आपकी स्लोएस्ट स्टेप है वो फॉरवर्ड जाना चाहेगी, और जितनी ज्यादा वो फॉरवर्ड जाना चाहेगी, जितनी ज्यादा वो फॉरवर्ड जाना चाहेगी उतना ही ओवरऑल रेट इंक्रीज हो जाएगा। क्लियर? यही चीज समझानी थी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्लास से हम लोगों को क्या पढ़ना है, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स। और इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स में हम लोग नेक्स्ट क्लास में इंडक्टिव पूरा का पूरा शानदार तरीके से कवर कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट तीन चार क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तरीके से पूरी ऑर्गेनिक का बेस बनने वाला है, क्योंकि जो हम नेक्स्ट तीन चार क्लासेस में पढ़ने वाले हैं, resonance, aromaticity, inductive, hyper conjugation, acidic and basic character, ये आपको पूरे ऑर्गेनिक में काम आएगा कि भैया ये देखो यहाँ पे रेजोनेंस लग गया है ना, यहाँ पे देखो हाइपर कॉन्जुगेशन लग रहा है, यहाँ पे आप लोगों को अल्फा हाइड्रोजन कैलकुलेट करना है। तो ये सारी चीजें कब पता चलने वाली है, नेक्स्ट तीन चार लेक्चर्स में, और इसको हम पूरी Organic Chemistry में यूज करने वाले हैं, ठीक है। अच्छे से पढ़ते रहिए, जल्दी ही लाइव क्लासेस भी हम लोग स्टार्ट कर ही देंगे, ठीक है। चलिए, take care everyone, have a great day, see you guys, bye bye.